नमस्कार साथियों, All India Bar Exam 17 5 फरवरी 2023 को आज आयोजित हुआ था और इसमें देखिए बहुत ही अच्छे और बहुत ही सिंपल तरीके से कुछ क्वेश्चंस पूछे गए हैं। लगभग जैसा हम लोगों ने अपनी online classes में बताया था, बिल्कुल सेम पेपर वैसा का वैसा ही मतलब मिला है लगभग, और कुछ क्वेश्चंस जो है वो बेरेक में से डायरेक्ट पूछे गए हैं क्योंकि ओपन बुक एग्ज़ाम था, इसीलिए जो है स्टूडेंट्स को ज़्यादा परेशानी नहीं हुई और उन्होंने जो है डायरेक्ट क्वेश्चनों के आंसर जो है वो सर्च कर लिए और लगभग 45 से 50 क्वेश्चंस जो थे वो डायरेक्ट बेरेक में से थे। केस लॉ जो है वो बहुत ही सिंपल केस लॉ पूछे गए हैं। उसके अलावा जो है बहुत ही साधारण तरीके का मतलब ये मान के चल सकते हैं कि पेपर जो है ना तो बहुत डिफ़िकल्ट है और ना ही बहुत इजी है। इसे एवरेज अगर पेपर कहें तो कोई गलत नहीं होगा। एक मॉडरेट और एक एवरेज पेपर जो है वो है आपके साथ एक हुआ है। तो देखिए पेपर क्या था और उसमें किस टाइप से क्वेश्चंस पूछे गए हैं। तो पहला प्रश्न है, एक व्यक्ति जिसे एजेंट एजेंसी के व्यवसाय में प्रिंसिपल के रूप में कार्य करने के लिए नामित करता है, नाम के अभिव्यक्त या नाम के अभिव्यक्त या निहित प्राधिकार के अंतर्गत वो कहलाएगा। तो देखिए चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, उप एजेंट, प्रतिस्थापित एजेंट, एजेंट या उपाप्त एजेंट। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा उप एजेंट, इसका आंसर होगा। नेक्स्ट हम देखते हैं, एक निषेधाज्ञा सुनवाई के दौरान और वाद की योग्यता पर की गई हो तभी डिक्री उसे मान्य कर सकता है और प्रतिवादी शाश्वत रूप से अधिकार के समर्थन से या कार्य की स्वीकृति से लागू कर सकता है, जो कि वादी के अधिकार से विपरीत हो सकता है। तो देखो यहाँ पर आपको ऑप्शन में दिए गए स्थायी, अस्थायी, चिरस्थायी, अस्थायी और चिरस्थायी दोनों, और इनमें से कोई नहीं, तो इसका सही आंसर होगा सी ऑप्शन, यानी कि अस्थायी और चिरस्थायी दोनों ही है। अगला क्वेश्चन हम देख सकते हैं कि यहाँ पर है विनिर्दिष्ट अनुतोष अधिनियम यानी कि स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट 1963 की धारा 5। अब सेक्शन नंबर 5 जो है वो स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट का वो बात करता है सीपीसी 1908 की बात करता है। ये किसकी बात करेगा? 1908 की बात करेगा। और यहाँ पर आप समझिएगा इसको, इसमें क्या होता है कि हम इमूवेबल प्रॉपर्टी को पढ़ते हैं, यानी कि जंगम संपत्ति की बात की जा सकती की जाती है। अब जंगम संपत्ति जो है वो आपकी ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के अंतर्गत भी है, सीपीसी में भी है, और जो है एसआरए में सेक्शन नंबर फाइव के अंतर्गत जो है उसके अंतर्गत भी क्या है कि इमूवेबल प्रॉपर्टी की बात की जाती है। तो देखिए विशिष्ट अचल संपत्ति के कब्जे का हकदार व्यक्ति, तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन, सिविल प्रक्रिया संहिता, यानी कि सीपीसी 1908 जो है वो भी इसकी बात करता है। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं नेक्स्ट, जहाँ बंधक करता जहाँ बंधक करता बंधकित संपत्ति का कब्जा बंधकदार को प्रदान करता है और जब तक बंधक राशि अदा न दे तब तक उसके स्वामित्व के लिए और ब्याज के बदले में या बंधक राशि की अदायगी में किराया या संपत्ति से अर्जित लाभ प्राप्त करने के लिए उसे प्राधिकृत करता है, ये लेन देन जो है वो कहा जाएगा। तो देखिए यहाँ पर जो इसका लेन देन होगा वो लेन देन क्या कहा जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा आपका भोग बंधक जो है वो इसका आंसर होगा। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा भोग बंधक। नेक्स्ट देखिए, श्री मंजेश मैसर सिंह ट्रेडर से माल आपूर्ति करने वाला ट्रेडर है। फर्म का ऑफिस दिल्ली में है, जबकि गोदाम क्रमशः उत्तर प्रदेश, पंजाब और जम्मू और कश्मीर में स्थित है। मैसर सिंह ट्रेडर्स ने वर्तमान द्वितीय वर्ष के दौरान विभिन्न राज्यों से निम्नलिखित आंतरराज्य आपूर्ति की है। ये जो है जीएसटी एक्ट में से डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है कि उसको पंजीकरण जो है वो कहाँ कहाँ करने की आवश्यकता है। अब देखिए दिल्ली में करयोग्य आपूर्ति इक्कीस हजार है, पंजाब में करमुक्त आपूर्तियाँ छः हजार है, उत्तर प्रदेश में करयोग्य और करमुक्त आपूर्तियाँ प्रत्येक में तीन हजार, तीन लाख है, और इसमें जम्मू और कश्मीर में करयोग्य और करमुक्त आपूर्तियाँ लगभग इतनी और इतनी दी गई हैं, आठ लाख और तीन लाख है। श्री मंजोत को जीएसटी के अंतर्गत जो है किस राज्य में पंजीकरण लेने की आवश्यकता है? तो देखिए यहाँ पर जिसमें करमुक्त आपूर्ति है वहां पर तो लेने की आवश्यकता नहीं होगी, इसीलिए पंजाब में तो आवश्यकता नहीं है। लेकिन यहाँ पर देखिए करयोग्य और करमुक्त फर्स्ट, थर्ड और फोर्थ दोनों में जो है ये ऑप्शन दिए जा रहे हैं। तो इसमें जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और जम्मू और कश्मीर। नेक्स्ट समझिएगा, इसमें अगला क्वेश्चन है, तो इसका तो आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और जम्मू कश्मीर। वर्तमान में किसी भी नियमित करदाता के लिए, वर्तमान में किसी भी नियमित करदाता के लिए प्राथमिक जीएसटी स्लैब रखा गया है। तो देखिए प्राइमरी जो जीएसटी स्लैब रखा गया है उसके अंतर्गत जो है जीरो परसेंट, पाँच परसेंट, आठ परसेंट और सॉरी बारह परसेंट, यहाँ पर है बारह परसेंट, अठारह परसेंट और अट्ठाईस परसेंट। ये तो देखिए स्लैब है उसके लिए प्राथमिक जीएसटी स्लैब रखा गया है। उसके अलावा जो लेसर यूज जीएसटी है, यानी कि जो लोग कम जीएसटी का यूज करते हैं, तो यहाँ पर अपन ये देखेंगे कि जो लेसर यूज्ड जीएसटी इसके अंतर्गत देखिए तीन परसेंट है और zero point two five percent है। उसके अलावा lower and nominal rate of GST देखो क्या है, lower and nominal rate of GST ये 1.5 परसेंट है और 6 परसेंट है। और ये लगेगी कब, जब आपका टर्न ओवर जो होगा उसके ऊपर जो है वो लगेगी। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा आपका C option, zero percent, five percent, twelve percent, eighteen percent and twenty eight percent. तो देखिए इस क्वेश्चन में इस तरीके से अपन आंसर लिखेंगे। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स है, वर्तमान ये हो गया। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, बी जो एक समाचार पत्र का मालिक है, पेपर में बी जो है एक समाचार पत्र का मालिक है, पेपर में ए की विनती पर सी पर एक अपमान लेख प्रदर्शित करता है। और यहाँ ये देखिए क्वेश्चन जो है और ए के प्रकाशन के परिणामों और उसके संबंध में सभी लागतों और नुकसानों के विरुद्ध बी को क्षतिपूर्ति के लिए सहमत होता है। सी ने बी पर मुकदमा दायर किया और उसे नुकसान पहुंचाना है, नुकसान चुकाना है और खर्च भी उठाना है। भारतीय संविधान अधिनियम अठारह सौ बहत्तर के धारा 224 के आलोक में क्या निर्धारित है? तो देखिए यहाँ पर जो इसका आंसर होगा उसका आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, ए बी को क्षतिपूर्ति के लिए उत्तरदायी नहीं है। तो आई या यहाँ पर देखिए इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो है, यानी कि ICA Indian contract act 1872, इसका जो सेक्शन नंबर 224 है, वो ये कहता है कि आपराधिक कार्य करने के लिए किसी भी व्यक्ति का अभिकर्ता के नियोजन के उत्तरदायित्व की बात करता है, यानी कि non liability of employer of agent to do the criminal act. तो इसका मतलब क्या हो जाएगा? इसका मतलब यहाँ पर यह है कि ए जो है वो क्या होगा? नॉन लाइबल होगा, यानी कि उसकी कोई भी उत्तराधिकारी नहीं होगा, उत्तरदायी नहीं होगा। आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर एट्थ है, भू अधिग्रहण पुनर्वास और पुनर्स्थापना में उचित मुआवजा और पारदर्शिता के अधिकार अधिनियम के अनुसार निम्नलिखित में से किस उद्देश्य के लिए समुचित सरकार भूमि अर्जित कर सकती है? तो यहाँ पर देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, चारों ही बिल्कुल करेक्ट हैं, क्योंकि यहाँ पर किसी भी ऑप्शन में यानी कि इन सभी उद्देश्यों के लिए जो है वो क्या कर सकती है, सरकार भूमि जो है अर्जित कर सकती है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। अगला है, भूमि अधिग्रहण पुनर्वास और पुनर्स्थापना में उचित मुआवजा और पारदर्शिता के अधिकार अधिनियम 2013 के अंतर्गत विशिष्ट व्यक्ति जो है उससे क्या तात्पर्य है? तो देखिए विशिष्ट व्यक्ति यानी कि स्पेसिफिक पर्सन से क्या तात्पर्य है, यहाँ पे चार ऑप्शन दिए गए हैं, समुचित सरकार, सरकारी कंपनी, समुचित सरकार के द्वारा नियंत्रित या समुचित सरकार द्वारा पूर्णतः या आंशिक सहायता प्राप्त व्यक्तियों का संघ या ट्रस्ट या सोसाइटी, और उपरोक्त सभी। तो देखो यहाँ पर जो इस क्वेश्चन में आंसर हम लिखेंगे वो हो जाएगा आपका उपरोक्त सभी, क्योंकि ये जो सभी है वो उनको क्या दिया गया है, अधिकार दिया गया है, सभी को क्या माना गया है, विशिष्ट व्यक्ति जो है वो माना गया है। इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर टेन है, ट्रेडमार्क अधिनियम 1999 हेतु कौन ट्रेडमार्क का रजिस्ट्रार हो सकता है, यानी कि कौन व्यक्ति है जो कि ट्रेडमार्क का रजिस्ट्रार हो सकता है। चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं। तो पेटेंट डिजाइन और ट्रेडमार्क का कंट्रोलर जनरल होगा, या कॉपीराइट डिजाइनर और ट्रेडमार्क का कंट्रोलर जनरल होगा। उसके अलावा देखो यहाँ पर जो है <clears throat> ये जो क्वेश्चन दिया गया है टेंथ नंबर का, ये यहाँ पर रजिस्ट्रार एक्ट जो है उसके अकॉर्डिंग दिया गया क्वेश्चन है। और देखिए बेसिकली इसमें क्या है, ये बात करता है सेक्शन नंबर टेन की। ये जो रजिस्ट्रार एक्ट है उसके अंतर्गत जो है सेक्शन टेन की बात करता है, और ये जो है ट्रेडमार्क एक्ट, ये जो है ट्रेडमार्क एक्ट जो है 1999 वहां से जो है वो लिया गया है। अब इस क्वेश्चन में देखिए यहाँ पर जो है सेक्शन नंबर तीन के अंतर्गत किसकी सेक्शन नंबर टेन में जो है सेक्शन नंबर करेक्शन करेंगे थोड़ा सा। सेक्शन तीन में जो है रजिस्ट्रार की डेफिनेशन दी गई है। सेक्शन नंबर तीन में रजिस्ट्रार जो है उसकी डेफिनेशन दी गई है कि रजिस्ट्रार यहाँ पर कौन कौन होगा। तो यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन में जो आंसर होगा वो होगा कि पेटेंट, डिजाइन और ट्रेडमार्क का जो डायरेक्टर जनरल होता है उसको अपन क्या बोलते हैं, वो जो होगा वो ट्रेडमार्क का रजिस्ट्रार होगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से आईपीआर का प्रकार नहीं है? कॉपीराइट है, पेटेंट है, डिजाइन है या ऐतिहासिक संकेत है? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा ऐतिहासिक संकेत। क्वेश्चन ट्वेल्व है, निम्नलिखित में से किस वाद में निर्णित किया गया है कि अवयस्क के साथ संविदा शून्य होती है? तो यहाँ पर देखिए बहुत ही प्रसिद्ध केस है ये, मोहरी बीबी बनाम धर्मदास का मामला केस है। और इसमें क्या है कि अगर कोई भी संविदा किसी भी प्रकार का कॉन्ट्रैक्ट जो होता है वो माइनर के साथ किया जाएगा तो वो प्रारंभ से ही क्या हो जाएगा, वॉइड होगा। और इसके अंतर्गत जितनी भी शर्तें होगी वो सारी की सारी कंडीशन, सारे के सारे कॉन्ट्रैक्ट में जो भी बातें होंगी वो सारी कंडीशंस क्या होंगी, वो स्टार्टिंग से ही वॉइड होगी। तो यहाँ पर क्या होता है, किसी माइनर के साथ में अगर कोई कॉन्ट्रैक्ट किया जाता है या फिर किसी भी आ, किसी भी ऐसे व्यक्ति के साथ में जो कि जिसकी कंसेंट नहीं है या वो समझने के योग्य नहीं है, तो इस तरीके से अपन देखेंगे इसमें आंसर हो जाएगा C option. Question number thirteen है, विनिर्दिष्ट अनुतोष अधिनियम यानी कि एस आर ए 1963 के अंतर्गत निम्न में से कौन सा घोषणात्मक डिक्रियों के संबंध में सही है? देखिए डायरेक्ट क्वेश्चंस पूछे गए हैं और यहाँ पर देखिए बोला गया है कि अधिनियम की धारा चौंतीस इससे संबंधित है। अब इसमें क्या होगा कि जो आप आपके पास अगर बेर एक्ट है एस आर ए का, तो आप बेर एक्ट में से डायरेक्ट क्या कर सकते थे, सेक्शन 34 आप ओपन करें और सेक्शन 34 में आप जाके देखें कि इसमें क्या आंसर होगा। तो घोषणात्मक डिक्रियों की बात की जा रही है सेक्शन नंबर 34 में एस आर ए 1963 में, तो इसका आंसर हो जाएगा दोनों ऑप्शन है बिल्कुल ठीक है। अगला है क्वेश्चन 14, ये आपके एनआई एक्ट में से पूछा गया है और एनआई एक्ट में से देखिए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट में क्या होता है कि जो चेक है या जो विनिमय पत्र होता है, वचन पत्र होता है, यानी कि परक्राम्य लिखित, यानी कि परक्राम्य लिखित का मीनिंग होता है नेगोशिएबल। नेगोशिएबल का मतलब है कि जो कुछ भी क्या कर सकते हैं, ट्रांजेक्शन किया जा सकता है, चाहे वो प्रोमिसरी नोट हो, चाहे वो बिल ऑफ एक्सचेंज हो, चाहे वो चेक हो, ये केवल तीन चीज ही इनको क्या माना जाए गया है, नेगोशिएबल माना गया है। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट एक्ट 1881 के अंतर्गत चेक जो होता है वो हमेशा क्या होता है, ट्रांसफरेबल होता है। इस प्रकार के जो मामले होते हैं उसको फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट या मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट जो है उसमें वो जो है उसके मामले को देखते हैं। उसके अलावा इसमें स्पीडी ट्रायल का प्रावधान है और उसके अलावा दो वर्ष का इम्प्रिजमेंट है और यहाँ पर कोर्ट चाहे तो उसमें फाइन भी लगा सकता है या डबल इंटरेस्ट जो है वो भी पे कर सकता है। और यहाँ पर जो चेक बाउंसिंग के जो मामले होते हैं वो सेक्शन नंबर 138 ऑफ एनआई एक्ट 1881 के अंतर्गत जो है वो गवर्न होते हैं। और चैप्टर नंबर 17 जो है उसका है जो कि क्रिमिनल एक्ट की बात करता है। टोटल अगर मैं बात करना चाहूँ तो जो एनआई एक्ट है वो आपका सिविल और क्रिमिनल दोनों ही है। तो यहाँ पर जो है आपसे प्रश्न पूछा गया है कि ये बताएं कि यहाँ पर परक्राम्य में लिखित नहीं है, तो आपका आंसर हो जाएगा बिलिंग रसीद जो है वो परक्राम्य में लिखित नहीं है, क्योंकि वचन पत्र, विनिमय पत्र और चेक जो होते हैं वो नेगोशिएबल होते हैं, राइट। अगला है क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में से कौन से वाद में उच्चतम न्यायालय ने यह निर्णित किया कि एक संवैधानिक संशोधन अनुच्छेद तेरह दो के अर्थ के भीतर कानून है, इसलिए वह किसी भी मौलिक अधिकार का भंग करता है तो वह शून्य या अमान्य घोषित किया जा सकता है। तो देखिए यहाँ पर आपको चार फेमस केसेस जो है वो दिए गए हैं, तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो है गोलकनाथ बनाम पंजाब राज्य का मामला है। क्वेश्चन नंबर 16 है, भारत में समान नागरिक संहिता। समान नागरिक संहिता को हम सिविल यूनिफॉर्म कोड भी कहते हैं, जो भारतीय संविधान के आर्टिकल 44 जो उसके अंतर्गत बताया गया है, जिसके अंतर्गत भारत में रहने वाला कोई भी नागरिक, चाहे वो किसी भी धर्म का हो, चाहे वो हिंदू हो, मुस्लिम हो, किसी भी धर्म का हो, उन सभी के लिए एक ही प्रकार के कानून व्यवस्था की बात की गई है। तो यहाँ पर देखिए समान नागरिक संहिता यानी कि सिविल यूनिफॉर्म कोड जो है, यूनिफॉर्म सिविल कोड जो है, संविधान के भाग चार का विषय है। संविधान के भाग चार का विषय है जो कि सभी नागरिकों के को एक ही प्रकार के कानून की बात करता है। तो यहाँ पर जो है इसका आंसर हो जाएगा राज्य के नीतिक निर्देशक तत्व जो है उसमें इसको शामिल किया गया है। तो यहाँ देखिए क्वेश्चन नंबर 16 जो है उसका आंसर हो जाएगा आपका बी, राज्य के नीति निर्देशक सिद्धांतों के अनुसार। बहुत ही बेसिक सा प्रश्न पूछा गया है, बहुत ही सिंपल प्रश्न है। नॉर्मली जो कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ते हैं उसमें बेसिकली हम लोग जानते हैं बहुत ही फेमस है यूनिफॉर्म सिविल कोड। चलिए नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर 17, इसमें है अनुच्छेद 16 के अनुसार। अब देखिए अनुच्छेद 16 डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है। अब आपके पास में इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का बेरेक जरूर डेफिनेटली आप लेके गए होंगे, वहां से आप जो है इस क्वेश्चन को इजीली जो है वो फाइंड आउट कर सकते हैं कि यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 17 में है अनुच्छेद 16 के अनुसार राज्य के अधीन किसी भी नियोजन या पद के संबंध में, पद के संबंध में केवल इनमें से किसी के आधार पर ना तो कोई नागरिक अपात्र होगा ना उसे विभेद किया जाएगा। तो धर्म, मूल, वंश, जाति लिंग, उद्भव, जन्म स्थान और निवास, यानी कि सारी ही सारी बातें जो है उसके अंतर्गत शामिल की गई है। तो यहाँ पर जो है इस प्रकार से किसी भी प्रकार से ना तो उसमें भेदभाव किया जाएगा। तो जबकि बाकी के ऑप्शन में क्या लिखा हुआ है, इसमें देखो आयु लिखा हुआ है, इसमें क्या है, मूलवंश, आयु, लिंग। तो आयु का यहाँ पर कोई योगदान नहीं है, इसलिए आयु जहाँ जहाँ आया है वो तो आंसर आपका नहीं होगा। उसके अलावा देखिए उद्भव की बात की जा रही है, जन्म स्थान, निवास की, आयु देखो यहाँ पे भी आया है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा आपका ए ऑप्शन हो जाएगा। क्वेश्चन 18 है, जिस मामले में संविधान के निर्वचन के बारे में विधि का कोई सारवान प्रश्न नहीं है। तो देखिए यहाँ पर क्या है, आर्टिकल 143 जो है उसकी बात की गई है। आर्टिकल 143, आर्टिकल 143 जो है वो क्या कहता है, सुप्रीम कोर्ट यानी कि उच्चतम न्यायालय की, उच्चतम न्यायालय से परामर्श करने की राष्ट्रपति की शक्तियों के बारे में बात करता है आर्टिकल 143। तो यहाँ पर देखिए आर्टिकल 143 के अंतर्गत इसमें न्यायाधीश में को बैठने वाले यानी कि जो इस प्रकार का जो अधिनिर्देश जो होते हैं उसकी सुनवाई करने वाले न्यायाधीशों की संख्या होगी 5। अब देखो इसके बाद हम चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। क्वेश्चन 19 हमारा कहता है कि भारतीय संविधान के अनुच्छेद 300 ए के अनुसार किसी डैश को उसकी संपत्ति से विधि के प्राधिकार से ना तो वंचित किया जाएगा। अब यहाँ पर देखो 300 ए जो है वो कहता है राइट ऑफ प्रॉपर्टी, यानी कि जो हमारे संपत्ति के अधिकारों की बात की गई है, राइट टू प्रॉपर्टी की बात की गई है। अब राइट टू प्रॉपर्टी जो है वो फंडामेंटल राइट नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है, यानी कि हम जो है इसको कोर्ट में चैलेंज जो है वो नहीं कर सकते क्योंकि ये हमारा राइट नहीं है। तो यहाँ पर देखो आपको बोला गया है कि 300 ए जो है वो 300 ए जो है वो बात किसकी करता है, 300 ए बात करता है आपके किसी व्यक्ति की बात करता है। तो किसी व्यक्ति को उसकी संपत्ति से विधि के प्राधिकार से ना तो वंचित किया जाएगा अन्यथा नहीं। तो इस बात को ध्यान दीजिएगा कि ये जो है फंडामेंटल राइट्स नहीं है, right to property is not a fundamental right. अगला क्वेश्चन नंबर 20 कहता है भारतीय संविधान के अनुच्छेद 13 के अनुसार कौन सा कानून नहीं है। तो आर्टिकल यहाँ पर देखिए इस क्वेश्चन में जो आर्टिकल 13 है वो आर्टिकल 13 बात करता है, लॉ की बात करता है। लॉ में देखो मैं बताना चाहूंगा इसके अंतर्गत state of Bombay versus Narasu Appa Mali judgement आया था 1951 का, और इसके अंतर्गत जो है इस बारे में बात की गई थी और इसमें बताया गया था कि पर्सनल लॉ, पर्सनल लॉ जो है अंडर आर्टिकल 13 के सब सेक्शन 3 के ए के अकॉर्डिंग जो है पर्सनल लॉ जो है वो नहीं है जो इसके अंतर्गत आएगा। उसके अलावा लॉ जो है not law in force under article 13 3 B के अकॉर्डिंग, तो लॉ में क्या क्या इंक्लूड है, लॉ के अंतर्गत इंक्लूड है रूल्स इसमें इंक्लूड है, रेगुलेशन इसमें इंक्लूड है, नोटिफिकेशन इसमें इंक्लूड है, कस्टम इसमें इंक्लूड है, uses having in the territory. तो यहां पर हम देख सकते हैं कि इस क्वेश्चन में क्या नियम, उपविधि, रूढ़ी या प्रथा, ये सभी जो है इस क्वेश्चन के आंसर है, लेकिन जो है डी इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं, क्योंकि आर्टिकल नंबर 13 जो है वो इसकी बात करता है।
तो यदि आपने इसमें आंसर लिखा है डी तो आपका आंसर बिल्कुल ठीक है। अगला क्वेश्चन नंबर 21 कहता है निम्नलिखित में से कौन सी अनुसूची भारतीय संविधान की संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची से संबंधित है? तो देखिए आर्टिकल नंबर सेवन जो है वो इसमें है, यानी कि अनुसूची नंबर सेवन इसके अंतर्गत है, ठीक आंसर है। नेक्स्ट है भारतीय संविधान का शीर्षक। भारतीय संविधान यानी कि जैसे कि हम जानते हैं कि शॉर्ट टाइटल एंड एक्सटेंट जो है, बाकी अगर आप आईपीसी की बात करें, सीआरपीसी की बात करें, इंडियन एविडेंस एक्ट की बात करें, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट की बात करें, इन सभी के अंतर्गत जो सेक्शन नंबर वन है वो शॉर्ट टाइटल एंड एक्सटेंट की बात करता है, जिसके अंतर्गत जो है ये बताया जाता है कि कौन सा एक्ट जो है उसका नाम क्या है और उसका एक्सटेंट क्या है, उसका कमेंसमेंट क्या हुआ और उसके कमेंसमेंट की डेट के बारे में बताया जाता है। लेकिन हमारा जो भारत का संविधान है उस संविधान के अंतर्गत जो आर्टिकल नंबर 393 जो है उसके अंतर्गत जो बताया गया है कि ये जो संविधान है इस संविधान का टाइटल जो है वो कहाँ मिलेगा आपको, आर्टिकल 393 जो है वो इसमें मिलेगा। बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये, तो इसका सही आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। तो डी बहुत ही बेसिक क्वेश्चन पूछे गए हैं देखिए एग्जाम में, और मैं मानता हूं कि यहाँ पर इन क्वेश्चंस को सर्च करने में ज़्यादा परेशानी नहीं होगी स्टूडेंट्स को। कई क्वेश्चंस जो है वो आप लोगों ने देखते ही जो है वो सही कर दिए होंगे। अब यहाँ चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला हमारा प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस भाग में मौलिक अधिकारों के संवैधानिक प्रावधान दिए गए हैं? फिर से बहुत ही कॉन्स्टिट्यूशन के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आए हैं। देखिए इस बार संविधान में से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछे गए हैं, बहुत सारे प्रश्न हैं। तो इसमें देखिए भाग थ्री जो है उसका आंसर होगा निम्नलिखित में से 1985 में दल बदल विरोधी कानून। तो दल बदल विरोधी कानून भारतीय संविधान के बावनवें संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत जो इसको शामिल किया गया था। इसके बारे में हमने डिटेल वीडियो बनाया हुआ है, तो आप हमारे लिंक में जरूर देखिएगा। भारतीय दंड संहिता की धारा 90 के अंतर्गत सम्मति एक वैध सम्मति नहीं है। तो भारतीय दंड संहिता की धारा 90 के अंतर्गत जो है अगर सम्मति जो है सम्मति जो है होती है वो एक प्रकार की वैध सम्मति नहीं होती है। वो ये कह, कहते हैं इसके अंतर्गत यदि क्षति के भय या तथ्य की भ्रांति के अंतर्गत जो है वो सम्मति दी गई है। तो देखो यहाँ पर क्या है, आठ धारा नंबर नब्बे जो है, आर्ट, सेक्शन नंबर 90 जो है उसके अकॉर्डिंग हम देखते हैं कि क्षति के भय या तथ्य की भ्रांति के अंतर्गत यानी कि मिस्टेक ऑफ फैक्ट की बात की जाती है, तो मिस्टेक्स ऑफ फैक्ट जो है उसके अंतर्गत अगर सम्मति दी गई है तो वैध सम्मति नहीं मानी जाएगी। अगला है देखो धारा 299, यानी कि यहाँ पे हम बात करते हैं कि मानव वध की बात करते हैं, होमिसाइड। तो यहाँ पर देखो धारा 299 के स्पष्टीकरण नंबर थर्ड के अधीन उद्बंधित अनुसार माता के गर्भ में हत्या मानव वध नहीं है। मानव वध या मानव हत्या होमिसाइड जो है सेक्शन नंबर 299 के अकॉर्डिंग है।
अब देखिए, भारतीय दंड संहिता के अंतर्गत मानहानि के लिए दंड साधारण कारावास से दो वर्ष की अवधि तक बढ़ाया जा सकता है। तो इसका आंसर तो बी हो गया, इसका आंसर क्या हो जाएगा, दो हो जाएगा। अब यहाँ पर आप ये समझना, इंडियन यहाँ पे हम बात करते हैं कि इंडियन पिनल कोड, भारतीय दंड संहिता आईपीसी 1860, जो कि हम बात करते हैं सब्सटेंटिव लॉ है, मौलिक विधि है, यानी कि इसको सारवान विधि भी कहते हैं, मौलिक विधि भी कहते हैं, मूल विधि भी कहते हैं, जो कि यहाँ पर इसमें बताया गया है कि सेक्शन नंबर 499, 499 जो है वो डिफेमेशन की बात करता है। 499 जो है वो डिफेमेशन की बात करता है। तो डिफेमेशन के अंतर्गत जो हम लोग पढ़ते हैं कि अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी व्यक्ति, अन्य व्यक्ति की मान प्रतिष्ठा को ठेस पहुंचाता है, इवन यहाँ तक कि यदि कोई भी मृत्यु प्राप्त, अगर कोई मरा हुआ व्यक्ति है उसकी प्रतिष्ठा को भी कोई जो है कुछ कहता है, तो भी यहाँ पर क्या होगा, सेक्शन 499 जो है वो एप्लीकेबल होगा। तो इसके अंतर्गत जो है क्या है, दो वर्ष की सजा और जुर्माना यानी कि फाइन का प्रोविजन है। तो क्वेश्चन नंबर 27 का आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन, और यहाँ पर हम लिखेंगे इसमें दो वर्ष। यदि आपने इसमें आंसर ए किया है तो बिल्कुल आपका आंसर ठीक है। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। तो देखिए क्वेश्चन नंबर 28 है कि महिला की मर्यादा भंग करने के आशय से उस पर हमला या आपराधिक बल प्रयोग, भारतीय दंड संहिता। जैसा ही ये वाला क्वेश्चन आता है तो आप सीधे पहुंचिए सेक्शन नंबर 354 में। सेक्शन नंबर तीन सौ चौवन, तीन सौ चौवन जो है वो क्या कहता है, किसी भी महिला की लज्जा भंग करने के आशय से उस पर हमला करना या आपराधिक बल का प्रयोग करना, तो ऐसे जो अपराध होते हैं उन अपराधों को क्या माना जाएगा, वो अपराध जो है वो संज्ञेय अपराध है, कॉग्निजेबल ऑफेंस है। यानी कि कॉग्निजेबल ऑफेंस से अपन पढ़ते हैं कि सीआरपीसी सेक्शन 154 के अकॉर्डिंग क्या होगी, डायरेक्ट एफआईआर होगी, और यहाँ पर क्या होगा कि ये संज्ञेय अपराध माने जाएंगे और अजमानती अपराध होंगे। उसके अलावा नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस जो है वो माने जाते हैं। ये जो ऑफेंस होंगे वो कैसे ऑफेंस होंगे, नॉन कंपाउंडेबल ऑफेंस माने जाएंगे, और उसके अलावा इसके अंदर एक साल से लेके पांच साल तक के कारावास की सजा है। यानी कि इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा संज्ञेय और अजमानती अपराध है ये सारे के सारे, और इसमें एक साल से लेके पांच साल तक की सजा का प्रावधान है। क्वेश्चन 29 कहता है ए अग्निशास्त्रों के साथ एक भवन के बाहर पुरुषों को तैनात करता है और जेड से कहता है कि वह जेड पर एक फायर करेंगे। यदि जेड जो है वो भवन छोड़ने का प्रयास करता है तो देखो यहाँ पर ए जो है वो किस काम के लिए दोषी है। तो क्वेश्चन 29 के अंतर्गत देखो चार ऑप्शन आपको दिए गए, सदोष परिरोध, सदोष अवरोध या पद, प, सदोष परिरोध और सदोष अवरोध दोनों। तो देखिए यहाँ पर क्या है कि इस क्वेश्चन में देखें तो इस क्वेश्चन के अंतर्गत हम देखेंगे कि यहाँ पर ए व्यक्ति जो है वो किसके लिए, दोनों के लिए दोषी है, सदोष परिरोध और सदोष अवरोध के लिए दोषी है।
नेक्स्ट है, दंड प्रक्रिया संहिता के अध्याय बाईस इक्कीस ए के अंतर्गत तर्क सौदे के प्रावधान प्रयोज्य नहीं है यदि अपराध जो है वो इतनी आयु से कम आयु के बच्चे के विरुद्ध किया जाता है। तो देखिए तर्क सौदे के प्रावधान के अंतर्गत हम देखते हैं कि यदि कोई भी अपराध जो है वो चौदह वर्ष से कम आयु के बच्चे के साथ में किया जाएगा तो वो अपराध नहीं माना जाएगा। चलते हैं हम अपने अगले प्रश्न की ओर और, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन हमारा कहता है कि भारतीय दंड संहिता की धारा 82 और 83 देखो भाई भारतीय दंड संहिता की धारा 82 के अकॉर्डिंग हम लोग ये पढ़ते हैं कि अगर सात साल से कम आयु का कोई भी बच्चा है तो उसके द्वारा कोई भी अपराध किया जाएगा तो वो क्या हो जाएगा, वो जनरल एक्सेप्शन के अंतर्गत हम पढ़ेंगे। सेक्शन 76 से लेके सेक्शन नंबर 106 तक के अकॉर्डिंग हम लोग पढ़ते हैं कि ये जो है जनरल एक्सेप्शन में यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑफेंस नहीं माना जाएगा। तो सेक्शन नंबर 82 हमारा कहता है कि यदि कोई भी बालक जिसकी आयु सात वर्ष से कम है, अगर वो कोई भी अपराध करता है तो वो अपराध नहीं होगा। और 83 कहता है कि यदि कोई भी बालक जिसकी आयु सात साल से लेके बारह साल तक है, लेकिन वो अपरिपक्व है और ये समझने योग्य नहीं है कि अपराध की प्रकृति क्या है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, दंडनीय होगा। अब देखो यहाँ पर प्रश्न क्या है कि एक अपराध दंडनीय होगा तो अपराध दंडनीय कब होगा, जो कि सात वर्ष से कम आयु के होगा तो तो नहीं होगा। बी कहता है सात वर्ष से ज्यादा किंतु बारह वर्ष से कम आयु का, जिसने परिपक्वता और समझ प्राप्त कर ली है। अब देखो यहाँ पर जो है इस प्रश्न में, इस ऑप्शन में अगर देखें तो समझ, परिपक्वता और समझ प्राप्त कर ली है और हम कहते हैं कि नहीं की है, अगर नहीं की है तब तो क्या हो जाएगा, दंडनीय नहीं है, यानी कि यहाँ पर तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर जो है दंडनीय नहीं होगा। और यहाँ पर कौन सा सेक्शन कवर करेगा, सेक्शन 83 जो है वो आईपीसी का जो है वो क्या होगा, कवर करेगा। तो यहाँ पर हम समझेंगे इस क्वेश्चन में आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन करेक्ट आंसर है। तो क्वेश्चन 31 का आंसर हो जाएगा आपका बी ऑप्शन। दंड दायित्व की दो आवश्यक शर्तों के नाम बताइए। तो देखिए दो आवश्यक शर्तें, यानी कि हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं कि दो आवश्यक शर्तें होती है। एक तो होता है गिल्टी माइंड, यानी कि देखो एक तो हम देखते हैं कि एक्टस रियस और दूसरा हम देखते हैं मेंस रियस। तो एक्टस रियस और मेंस रियस जो है वो दोनों ही एक आवश्यक शर्तें होती है। तो दोषी मन और अवैध कार्य, तो यहाँ पर इसे ही कहा जाता है एक्टस रियस और मेंस रियस। जब तक एक्टस रियस और मेंस रियस नहीं होगा तब तक क्या हो जाएगा, वो ऑफेंस नहीं माना जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन 33, प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार का प्रावधान भारतीय दंड संहिता की धारा 96 से लेके 106 के बीच में दिया गया है। तो क्वेश्चन 33 में अपन लिखेंगे बी ऑप्शन। चलते हैं हम आगे, क्वेश्चन नंबर हमारा है 34।
किसी अपराध के लिए एक पुलिस ऑफिसर एक व्यक्ति को बिना वारंट के गिरफ्तार कब कर सकता है? जब क्या हो, कॉग्निजेबल ऑफेंस हो। यानी कि यहाँ पर अपन देखते हैं दो प्रकार के मामले होते हैं, यानी कि एक तो होता है कि सम्मन मामले, दूसरे होते हैं वारंट मामले होते हैं। तो वारंट मामलों के अंतर्गत हम देखेंगे कि अगर कॉग्निजेबल ऑफेंस है, संज्ञेय अपराध है, तो बिना वारंट के किसी भी व्यक्ति को गिरफ्तार किया जा सकता है, जबकि असंज्ञेय अपराध के अंतर्गत क्या होता है, वारंट की जो है वो आवश्यकता होती है। अब देखिए क्वेश्चन 35 है, परिवाद पर संस्थगित सम्मनी विचारण वाद में जहां पर अभियुक्त पर सम्मन जारी किया गया है, वादी की अनुपस्थिति में अगर वादी अनुपस्थित है या वादी की मृत्यु हो जाए तो यहाँ पर किसी भी अभियुक्त को उन्मोचित जो है वो किया जा सकता है, यानी कि उसको डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। किसी भी किसी भी अभियुक्त को क्या कर दिया जाएगा, डिस्चार्ज कर दिया जाएगा। नेक्स्ट हम देखें कि मान लीजिए, देखिए इस क्वेश्चन में दिया हुआ है कि मान लीजिए कि एफआईआर स्टेशन हाउस ऑफिसर ने पंजीकृत नहीं की है तो परिवादी के पास क्या विकल्प है? तो परिवादी के पास विकल्प है कि परिवादी क्या करेगा कि परिवादी जो है या तो पुलिस अधीक्षक से मिले, या तो परिवादी क्या करेगा, पुलिस अधीक्षक से संपर्क करेगा और निजी सहायता दर्ज करके मजिस्ट्रेट से संपर्क करेगा। तो देखो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि यहाँ पर जो है अगर एफआईआर जो है स्टेशन हाउस ऑफिसर ने पंजीकृत नहीं की है तो यहाँ पर देखिए सीआरपीसी के अंतर्गत हम जाएंगे सेक्शन नंबर 156 में, और सेक्शन नंबर 156 कहता है कि हम क्या करेंगे, या तो अपन किसके पास में जाएंगे कि एसपी के पास जाके शिकायत दर्ज करेंगे, और अगर एसपी शिकायत दर्ज, अगर एसपी के पास नहीं जाते तो यहाँ पर अपन क्या करेंगे, निजी शिकायत दर्ज करके मजिस्ट्रेट से संपर्क कर सकते हैं, मजिस्ट्रेट के पास जा सकते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता धारा 160 के अंदर 160 के अंतर्गत देखो सीआरपीसी से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। किसी पुलिस ऑफिसर को एक पुलिस एक पुरुष की उसकी आवास के अलावा किसी अन्य स्थान पर उपस्थिति की आवश्यकता नहीं है जो कि 15 वर्ष से कम आयु का हो और पैंसठ वर्ष से अधिक आयु का हो। तो देखो यहाँ पर क्या होगा कि पुलिस जो है आई सीआरपीसी का सेक्शन नंबर 160 कहता है कि पुलिस के पास अधिकार होते हैं कि वो किसी भी व्यक्ति को थाने बुला सकती है, कॉल कर सकती है। यदि पुलिस को लगता है कि मामला इस प्रकार का है और किसी व्यक्ति को कोई जानकारी है तो पुलिस जो है वो सीआरपीसी सेक्शन 160 के अंतर्गत जो है किसी भी व्यक्ति को सम्मन से जो है वो थाने बुला सकती है। <clears throat> अब यहाँ पर यह समझना होगा, यदि किसी भी व्यक्ति की आयु 15 वर्ष से कम है या पैंसठ वर्ष से अधिक है तो ऐसे व्यक्तियों को पुलिस जो है वो थाने नहीं बुलाएगी। उसके अलावा कोई विकृत चित्त व्यक्ति है, मानसिक रोगी है, तो उसको भी पुलिस जो है वो थाने नहीं बुला सकती है।
नेक्स्ट हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है हमारा, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 135 धर्मनिरपेक्ष स्वरूप की है। ये निम्नलिखित में से किस बात की बात करता है? ये बात करेगा मोहम्मद अहमद खान बनाम शाह बानो बेगम की बात करता है। अब देखिए मुकदमे के संक्षिप्त विचारण की शक्ति किसके पास है? संक्षिप्त विचारण यहाँ पर हम बात करेंगे सीआरपीसी में सेक्शन नंबर 200 से लेके दो सौ पैंसठ, सेक्शन नंबर 200 से लेके दो सौ पैंसठ जो है ये आपकी बात करते हैं किसकी, समरी ट्रायल जो है वो इसकी बात करते हैं। और सेक्शन नंबर दो सौ टू सिक्सटी थ्री से लेके 264 जो है वो यहाँ पर क्या है, समरी ट्रायल का प्रोसेस जो है वो किया गया है। समरी ट्रायल जो है वो यहाँ पर किस किस के पास में होगा, या तो देखो सीजे के पास होगी या जो मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट है उसके पास में पावर होती है। उसके अलावा जो है उच्च न्यायालय यानी कि हाई कोर्ट जो है किसी भी फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट को कोई एम्पावर्ड करे तो उसको पावर होगी। तो यहाँ पर इसका आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन, यानी कि उपरोक्त में से सभी, यानी कि सभी को क्या है, पावर है। अगला है दंड प्रक्रिया संहिता यानी कि सीआरपीसी 1973 की कौन सी धारा जो है उपस्थिति की बाध्यता की अध्यक्षिकाओं से संबंधित है? तो देखो सेक्शन नंबर 61 से लेकर 90 जो है वो इसके अंतर्गत आंसर होगा आपका। चलते हैं हम अपने अगले क्वेश्चन की ओर। अगला हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 41। ए जो है अहमदाबाद में व्यापारी है और बी जो है दिल्ली में व्यवसाय चला रहा है, ठीक है। और बी अहमदाबाद में अपने एजेंट के द्वारा ए का सामान खरीदता है और उसे ए से वेस्टर्न रोडवेज ट्रांसपोर्ट कंपनी को भेजने के लिए विनती करता है। ए उसके अनुसार अहमदाबाद में माल भेजता है। तो ए जो है बी पर माल की कीमत के लिए वाद जो है वो दारी जारी कर सकता है। तो देखो इसके अंतर्गत जो है हम देखेंगे कि वो अहमदाबाद में, देखो यहाँ पे अहमदाबाद भी आ रहा है और दिल्ली भी आ रहा है, और उसके अकॉर्डिंग हम देखें तो वो जो है कहाँ कहाँ वाद दायर कर सकता है। ए पर माल की कीमत के लिए वाद या तो वो अहमदाबाद में कर सकता है या फिर वो क्या कर सकता है, दिल्ली में कर सकता है, दोनों में कर सकता है। तो यहाँ पर देखिए इसका जो आंसर हो जाएगा वो आंसर हो जाएगा सी ऑप्शन। तो इसमें अपन लिखेंगे सी ऑप्शन। सिविल प्रक्रिया संहिता के निम्नलिखित में से कौन सी धारा रेस जुडिकेटा, रेस जुडिकेटा की बात करती है? <clears throat> तो देखिए रेस जुडिकेटा के अंतर्गत अपन देखते हैं कि रेस जुडिकेटा सीपीसी यानी कि सिविल प्रोसीजर कोड में सेक्शन नंबर 11 जो है उसकी बात की करता है। और सेक्शन नंबर 11 के अंदर हम ये देखते हैं कि रेस जुडिकेटा के मतलब यहाँ पर ये होता है कि यदि किसी भी वाद में जो है न्यायालय ने कोई निर्णय दे दिया है तो उसका मतलब उस निर्णय को अंतिम निर्णय माना जाएगा और उसी प्रकार का वाद जो है वो उसी मजिस्ट्रेट के कोर्ट में जो है दोबारा नहीं पेश किया जाएगा। तो इसको अपन क्या कहेंगे, रेस जुडिकेटा जो है उसका सिद्धांत जो है वो कहते हैं। और रेस जुडिकेटा के सिद्धांत के अंतर्गत मान लीजिए कि वादी और प्रतिवादी या उसका मामला है और यहाँ पर मान लीजिए कोर्ट ने कोई डिसीजन दे दिया है, कोर्ट ने अपना निर्णय सुना दिया है, तो कोर्ट के निर्णय के बाद में यदि मान लीजिए वादी और प्रतिवादी के बीच में किसी भी प्रकार का विवाद जो है वो हो जाता है, तो यहाँ पर जो पहले दिया गया निर्णय उसमें कोई परिवर्तन नहीं किया जाएगा, बल्कि कोई नया निर्णय जो वो दिया जाएगा। तो इसे क्या कहा जाता है, इसे बोला जाता है रेस जुडिकेटा कहा जाता है। और रेस जुडिकेटा जो है वो ये सीपीसी यानी कि सिविल प्रक्रिया संहिता के अंतर्गत जो है सेक्शन नंबर 11 के अंतर्गत जो उसका प्रावधान जो है वो दिया गया है। तो इसका मतलब यहाँ पर यह है कि पूर्व में दिए गए निर्णय जो होते हैं वो यथावत रहेंगे, उसमें किसी भी प्रकार का परिवर्तन जो है वो नहीं किया जा सकता है। अब हम समझेंगे इसमें क्वेश्चन नंबर 43 कहता है कि श्री एक्स और श्री वाई, श्री एक्स और श्री वाई जो है और श्री जेड दस हजार रुपए के लिए कि ए के द्वारा प्राप्त आज्ञप्ति डिग्री के अधीन संयुक्त रूप से और पृथक रूप से उत्तरदायी है। श्री वाई श्री ए के विरुद्ध अकेले ही दस हजार रुपए की आज्ञप्ति प्राप्त करता है और कोर्ट में निष्पादन के लिए आवेदन करता है जिसमें संयुक्त आज्ञप्ति निष्पादित की जा रही है। निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प श्री ए के लिए सही है? तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन ए आदेश 21 नियम 18 के अंतर्गत संयुक्त आज्ञप्ति को प्रति आज्ञप्ति के रूप में नहीं मान सकता है। चलिए अगला प्रश्न है 44 कहता है ए बी और सी संयुक्त रूप से हिंदू परिवार के सहभागी हैं, वह संयुक्त रूप से वाई के पक्ष में एक बंधक निष्पादित करते हैं। वाई इन सभी के विरुद्ध वाद दायर करता है, सी को सम्मन दिया जाता है किंतु ए और बी को नहीं। इनमें से कोई भी हाजिर नहीं रहता है। सभी के विरुद्ध एक पक्षीय आज्ञप्ति यानी कि एक्स पार्टी ऑर्डर पास किया जाता है, ए और बी एक पक्षीय ऑर्डर को खारिज करने के लिए आवेदन करते हैं तो इनके विरुद्ध जो है वो डिक्री खारिज की जाएगी। तो यहाँ पर देखिए तीनों जो है यानी कि सी को सम्मन दिया जाता है और ए और बी को सम्मन नहीं दिया जाता और इन सब के विरुद्ध एक्स पार्टी ऑर्डर जो है वो क्या है वो की जाती है। तो यहाँ पर जो डिक्री जो ए और बी एक पक्षीय ऑर्डर को खारिज करने के लिए आवेदन करते हैं, तो जो खारिज करने के लिए आवेदन करेंगे तो इनकी डिक्री किसके लिए होगी, केवल ए और बी के लिए होगी। तो यहाँ पर हमारा आंसर क्या हो जाएगा, हमारा आंसर हो जाएगा इसमें केवल ए और बी। क्वेश्चन नंबर 45 कहता है यदि कोई शपथ पर यदि कोई शपथ पत्र पर न्यायालय के समक्ष झूठ बोलता है, इससे अधिवक्ता अधिवक्ताओं के द्वारा कैसे निपटा जाएगा? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा कि जो है अगर किसी ने शपथ पर झूठ बोला है तो यहाँ पर देखिए फॉल्स एविडेंस की बात करते हैं, तो फॉल्स एविडेंस की बात करेंगे तो यहाँ पे आईपीसी जो है वो गवर्न होगा और यहाँ पर हम देखेंगे कि अधिवक्ता यहाँ पर क्या करेंगे कि यहाँ पर जो है शपथ पत्र का आवेदन जो है वो दायर कर सकते हैं कि भाई इसने क्या किया, शपथ पत्र जो है वो किया है, उसके लिए क्या करेंगे कि एप्लीकेशन जो है कोर्ट पे फाइल कर सकते हैं।
46 कहता है कि फरार व्यक्ति के लिए जो है उद्घोषणा निम्नलिखित अनुसार प्रस्तुत की जाएगी। इसमें देखिए चारों ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। सिविल प्रक्रिया संहिता का कौन सा आदेश अस्थायी निषेधाज्ञा और वादकालीन निषेधाज्ञा से संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर 47 के अंतर्गत अपन देखें तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो हो जाएगा आदेश 39। आदेश 6 के अनुसार अभिवचन का तात्पर्य क्या होता है? तो देखो भाई, अभिवचन का मतलब यहाँ पे क्या है, प्लीडिंग की बात करता है। तो प्लीडिंग में हम लोग बात करेंगे, प्लीडिंग जो होता है वो कैसा हो सकता है, शिकायती भी हो सकता है और लिखित हो सकता है, दोनों ही प्रकार से हो सकता है। यानी कि रिटर्न में भी हम कर सकते हैं और ओरल यानी कि वर्बली जो है वो भी शिकायत कर सकते हैं। तो इसमें सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा आदेश पक्षों की मृत्यु, विवाह और दिवालिया से संबंधित है? तो ऑर्डर 22 की बात करेंगे। रेस जुडिकेटा, रेस जुडिकेटा का मतलब होता है कि सेक्शन नंबर 6, सेक्शन नंबर 6 जो है वो इंडियन एविडेंस एक्ट 1882 का ये 1882 का ये कहता है कि यहाँ पर हम ये बात करते हैं कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम के अंतर्गत जो है धारा 6 ये कहती है कि एक ही, एक ही समय के अंतर्गत किए गए सभी कार्य जो होते हैं उनमें आपस में संबंध होगा, यानी कि एक ही घटना के अंतर्गत माने जाएंगे वो, तो उसे अपन क्या कहेंगे, रेस रेस जेस्टेटा कहते हैं। सेक्शन क्वेश्चन नंबर 15 वन है, जब एक व्यक्ति जो वाद का एक पक्षकार है का दायित्व वाद के अजनबी के दायित्व पर अधिकारित है, तब अजनबी के द्वारा उसके दायित्व के सापेक्ष स्वीकृति पर उस व्यक्ति को जो वाद में एक पक्ष की तरफ से स्वीकृति हो सकती है, यह भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 की किस धारा में उपबंधित है? तो देखो इसका आंसर हो जाएगा धारा 18 के अंदर ये उपबंधित है। अगला हमारा क्वेश्चन है इसमें 52, न्यायिक साक्ष्य। न्यायिक साक्ष्य का मतलब क्या होता है? न्यायिक साक्ष्य का मतलब यहाँ पर हो गया कि जो जुडिशियल एविडेंस है, तो यहाँ पे देखो दो जुडिशियल होते हैं, एक तो होता है एक्स्ट्रा जुडिशियल एविडेंसेस की बात अपन करते हैं, एक होता है जुडिशियल एविडेंस की बात करते हैं। तो यहाँ पर जो भी तथ्यों के प्रमाण और या अप्रमाण में न्यायालय के द्वारा प्राप्त होंगे, यानी कि कोर्ट के सामने जो भी अपन कहेंगे उसी को क्या माना जाएगा, न्यायिक साक्ष्य जो है वो माना जाएगा। 53 कहता है कि भारतीय साक्ष्य अधिनियम 1872 के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा दस्तावेज नहीं है? तो देखिए धातु की प्लेट या पत्थर पर लेख सही है, मानचित्र या प्लान सही है, किसी भी प्रकार का चित्र जो है चाहे वो व्यंग्य चित्र क्यों ना हो वो भी दस्तावेज होगा, तो इनमें से कोई भी नहीं। दहेज की मृत्यु के बारे में अवधारणा किस धारा के अंतर्गत है? 113 के अंतर्गत है। अब देखिए 55 है, भारतीय साक्ष्य अधिनियम जो है 1872 की धारा 63 के अनुसार कौन सा द्वितीयक साक्ष्य नहीं है? सेकेंडरी एविडेंस जो है वो नहीं है। तो सेकेंडरी एविडेंस के अंतर्गत अपन यहाँ पर देखते हैं कि किसी भी दस्तावेज में आ, के अंतर्गत जो है अगर कोई भी प्रतियां यानी कि कोई भी कॉपीज जो होती है वो क्या होती है, सर्टिफाइड नहीं होती है, तो वो साक्ष्य नहीं होगा। तो डी ऑप्शन बिल्कुल ठीक है इसमें।
सीपीसी 1908 में कौन सा वाद जो है दायर करने के संबंध में है, यानी कि कौन सा प्रावधान वाद दायर करने के संबंध में है? तो देखो यहाँ पर अपन लिखेंगे इसमें सेक्शन नंबर 26 है। प्रतिवादी उस पर सम्मन की तामील के 30 दिन के भीतर भीतर अपने बचाव में लिखित ऑर्डर पास कर सकता है। बिल्कुल ठीक है, तो इसमें आंसर हो जाएगा थर्टी, थर्टी डेज के अंतर्गत क्या कर सकता है, लिखित ऑर्डर पास कर सकता है। 58 कहता है निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो देखो प्रथम अपील तथ्य के पक्ष प्रश्न या विधि या दोनों पर की जा सकती है। अब देखिए यहाँ पर अपन देखेंगे कि प्रथम अपील उच्च न्यायालय में हो सकती है या नहीं हो सकती है, पर द्वितीय अपील जो है वो उच्च न्यायालय में होनी चाहिए। तो यहाँ पर देखो डी ऑप्शन जो है हमारा थोड़ा सा विवादित है और इसमें कौन सा कथन गलत है, यानी कि कौन सा कथन गलत है वो आपको बताना है। अब यहाँ पर ये बोल रहा है कि सब सेकंड अपील आप हाई कोर्ट में करो, ऐसा कोई जरूरी नहीं है। तो इसमें देखो डी आंसर आपका बिल्कुल ठीक होगा। अब हम चलते हैं इसमें अगले प्रश्न की ओर। हमारा फिफ्थ क्वेश्चन कहता है अगला 59, मध्यस्थता और सुलह अधिनियम उन्नीस सौ छियानवे में निम्नलिखित में से कौन सी धारा मध्यस्थता करार से संबंधित है? तो आर्बिट्रेशन कॉन्ट्रैक्ट की बात कर रहा है। आर्बिट्रेशन कॉन्ट्रैक्ट के अंतर्गत हम बात करेंगे सेक्शन नंबर, धारा नंबर सात की बात करते हैं। निम्न परिस्थितियों में अगला क्वेश्चन नंबर साठ है, निम्नलिखित परिस्थितियों में मध्यस्थ कार्रवाई को समाप्त किया जाता है। तो पंचाट पे समाप्त किया जा सकता है, अंतिम विवादन पंचाट पे, यानी कि यहाँ पर अपन देखेंगे जहां पर मध्यस्थम प्राधिकार ने समाप्ति के लिए आदेश जारी कर दिए, तीनों ही बिल्कुल ठीक है, तो आंसर हो जाएगा डी ऑप्शन। 61 कहता है मध्यस्थ और सुलह अधिनियम की धारा 29 के अधीन एक मध्यस्थ से ज्यादा वाली मध्यस्थ कार्यवाहियां जो है वो में मध्यस्थ प्राधिकारी का कोई भी निर्णय जो है, कोई भी निर्णय जो है, अब देखो यहाँ पर उसके सदस्यों के दो बटे दो बाई तीन बहुमत से लिया जाएगा या मुख्य मध्य, तो यहाँ पर देखिए एक मध्यस्थ से ज्यादा मध्यस्थता वाली मध्यस्थ कार्रवाई में उसके सदस्यों के दो बाई तीन बहुमत से लिया जाएगा। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में मेंटेनेंस पेंडेंट लाइट यानी कि वाद लंबित रहते भार पोषण का प्रावधान जो है वो धारा 22 के अंतर्गत दिया गया है। 63 क्वेश्चन कहता है हमारा मुस्लिम विवाह विघटन अधिनियम उन्नीस सौ निन्यानवे धारा दो के अंतर्गत एक मुस्लिम पत्नी तलाक के लिए वाद दाखिल कर सकते हैं यदि पति इस अवधि तक पागल हो। तो देखो इसमें आंसर हो जाएगा सात वर्ष तक के लिए पागल हो। 64 कहता है मुस्लिम महिला के पास दंड प्रक्रिया संहिता उन्नीस सौ तिहत्तर की धारा 125 से 128 के प्रावधानों के द्वारा शासित होने का विकल्प है। मुस्लिम महिला तलाक पर अधिकारों का संरक्षण किस धारा से संबंधित है? धारा पांच से संबंधित है। कौन सा हिंदू विवाह अधिनियम की धारा ग्यारह के अंतर्गत शून्य विवाह का आधार नहीं है? तो देखो भाई शून्य विवाह का आधार नहीं है तो बाल विवाह जो है, बाल विवाह शून्य विवाह का आधार होगा।
द्विविवाह जो है प्रतिषिद्ध संपत्तियों की कोटि संपीड़ित संबंध जो है वो होंगे। तो कौन सा हिंदू विवाह अधिनियम, देखो नेगेटिव प्रश्न पूछा गया, घुमा के क्वेश्चन पूछा गया, शून्य विवाह का आधार जो है वो नहीं होगा। तो अगर अपन क्या द्विविवाह होता है, प्रतिषिद्ध संपत्तियों की कोटि होती है या संपीड़ित संबंध होते हैं और यहाँ पर है बाल विवाह, तो इसका आंसर हो जाएगा संपीड़ित संबंध। संपीड़ित संबंध का मतलब हो गया तीसरी पीढ़ी की माता, पांचवी पीढ़ी के पिता, ये ठीक है। 66 में आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। चलिए नेक्स्ट है, सूचक प्रश्न पूछा जा सकता है। सूचक प्रश्न आप प्रति परीक्षा में पूछे, पूछ सकते हैं, यानी कि जब क्रॉस होता है तो क्रॉस के अंतर्गत क्या होता है कि प्रति परीक्षा जो होती है क्रॉस में सूचक प्रश्न पूछे जा सकते हैं। अतिरिक्त न्यायिक स्वीकृति से तात्पर्य क्या है कि अतिरिक्त का मतलब होता है कि पुलिस को या न्यायाधीश और उसके अलावा, यानी कि ये जो अभी ऑलरेडी क्वेश्चन आया था उसके बिल्कुल अपोजिट ही है। 69 कहता है विवाचक प्राधिकरण प्रक्रिया के नियमों के निर्धारण में आबद्ध नहीं होगा, तो भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर जो है वो क्या होगा, आबद्ध नहीं होगा, तो इसका आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन। चलिए चलते हैं हम आगे और इसमें हम देखेंगे क्वेश्चन नंबर 17 कहता है 70 भारत में सॉरी निम्नलिखित में से कौन सी श्रेणी के किस पीआईएल के रूप में विचारणीय नहीं होंगे। तो देखो पीआईएल की बात करते हैं, पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की बात करते हैं, तो पीआईएल यानी कि जनहित याचिका, जनहित याचिका या पीआईएल जो होती है वो ऐसे मामले में होती है जहां पर एक सामान्य व्यक्ति का हित जो है वो नहीं होता। सामान्य व्यक्ति के हित के हित के लिए जो है अगर हमारे मूल अधिकारों का हनन होता है तो वहां पर रिट का प्रोविजन जो है वो दिया गया है। जबकि अगर हम बात करते हैं पीआईएल पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन की बात करते हैं, जिसको भारत के अंदर पीएन भगवती ने जो है जस्टिस पीएन भगवती जो है वो लेके आए थे, तो यहाँ पर देखिए पारिवारिक पेंशन के अंतर्गत भी है, दंगा पीड़ित की याचिका में भी है, उपेक्षित बच्चों के लिए भी है, लेकिन मकान मालिक और किराएदार के मामले जो होते हैं यानी कि टीनेंसी जो कि टीनेंसी या लैंडलॉर्ड की बात की जाती है उसके डिस्प्यूट की बात की जाती है, तो यहाँ पे देखिए राजस्थान किराया नियंत्रण अधिनियम 2001 के अंतर्गत जो है इस प्रकार के मामले आते हैं जहां पर रेंट ट्रिब्यूनल जो होता है और रेंट अथॉरिटी जो होती है, रेंट अथॉरिटी को हम जो है इस एक्ट के अंतर्गत सेक्शन नंबर 22 के अकॉर्डिंग पढ़ते हैं। तो यहाँ पर जो है बताया जाता है कि रेंट अथॉरिटी जो है जिसमें आरएएस अधिकारी बैठते हैं, जबकि रेंट ट्रिब्यूनल जो होते हैं वहां पर इस प्रकार के विवाद जो होते हैं उसका निपटारा जो है वो किया जाता है। तो यहाँ पर ये जो है रेंट कंट्रोल एक्ट 2001 जो है वो आपका एक लोकल एक्ट है और उसके उसके अलावा जो है 2017 और 2021 में जो अमेंडमेंट हुए उसके अंतर्गत भी जो है इसमें पीआईएल का कोई प्रावधान नहीं है, यानी कि यहाँ पर जो है स्टेट गवर्नमेंट जो इसमें रूल्स बनाती है, अगर किसी भी प्रकार से अगर जो है इसमें अमेंडमेंट करना होगा तो स्टेट गवर्नमेंट क्या करेगी, नोटिफिकेशन जो है वो जारी करेगी और नोटिफिकेशन जारी करके जो है इसके अंतर्गत परिवर्तन करेगी। तो यहाँ पर अपना आंसर हो जाएगा मकानदार, मकान मालिक और किराएदार। कौन भारत में जनहित याचिका के रूप में जाने जाते हैं? तो पीएन भगवती साहब बिल्कुल सही आंसर है। याचिका का उद्देश्य नहीं होता ख्याति प्राप्त करना और संपत्ति बनाना, इसका कोई उद्देश्य नहीं है। हुसैन आरा खातून बनाम बिहार राज्य, देखिए हुसैन आरा खातून बिहार राज्य का मामला बहुत ही प्रसिद्ध मामला था, जिसके अंतर्गत बिहार राज्य में।
जेल में न जाने कितने वर्षों से जो कैदी बंद थे, उन बंद कैदियों को रिहा करने के लिए जो है सरकार ने सुप्रीम कोर्ट ने जो एक आदेश पारित किया। और यहाँ पर एक बहुत ही प्रसिद्ध मामला था हुसैन आरा खातून का, जिसमें क्या था कि निःशुल्क कानूनी सहायता का अधिकार जो है वो दिया गया कि कोई भी व्यक्ति जो है वो क्या कर सकता है, निःशुल्क कानूनी सहायता यानी कि लीगल एड जो है वो प्राप्त कर सकता है। यानी कि यदि किसी भी व्यक्ति के पास में पैसा देने को नहीं है तो लीगल एड का प्रोविजन जो है वो यहाँ पर दिया गया है इस मामले के अंतर्गत। देखिए अगला हमारा प्रश्न है क्वेश्चन नंबर 74, कौन सी याचिका सार्वजनिक पद को हड़पने के विरुद्ध जारी की जा सकती है? तो इसमें आएगा प्रतिषेध याचिका जो है वो की जा सकती है। रिज बनाम बॉल्डविन का केस संबंध है राज्य दायित्व से संबंधित है। ऑडी अल्ट्रम पैट्रम का अर्थ होता है व्यक्ति को सुने बिना उसे दोषी नहीं ठहराया जा सकता है। तो इसमें आंसर हो जाएगा 76 का आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। अगला हमारा प्रश्न है इसमें देखिए क्वेश्चन नंबर 77 कह रहा है अपनी नियम बनाने के लिए शक्ति का प्रयोग करते हुए निम्नलिखित में से कौन सा हिंदू विवाह अधिनियम में तलाक का आधार नहीं है? तो देखो तलाक का आधार यहाँ पर दिया हुआ है, आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं, मानसिक विकार, संक्रामक रूप में यौन रोग, असाध्य विकृत, तीन महीने से कम समय से। तो हिंदू विवाह में ऐसा कोई प्रावधान नहीं है कि तीन महीने से अगर कोई भी व्यक्ति जो है वो तीन महीने से अधिक कम समय से अलग रहता है तो यहाँ पे तलाक हो जाएगा, ऐसा कोई प्रावधान नहीं है। 79 कहता है निम्नलिखित में से किस अधिनियम के अंतर्गत भारतीय ईसाई विवाह विच्छेद कर सकते हैं? तो देखिए यहाँ पर अपन बात करेंगे भारतीय ईसाई जो है, भारतीय ईसाई जो है वो क्या कर सकते हैं, विवाह विच्छेद कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक बना हुआ है भारतीय विवाह विच्छेद अधिनियम 1869 बना हुआ है। हिंदू भरण पोषण और दत्तक अधिनियम 1956 की धारा 12 संबंधित है। तो धारा 12 जो है वो अडॉप्शन के संबंधित है, अडॉप्टेशन, अडॉप्ट करना यानी कि गोद लेने के संबंधित है। तो यहाँ पर हमारा उसमें आंसर हो जाएगा बी ऑप्शन हो जाएगा। और अब चलते हैं हम क्वेश्चन नंबर 81 हमारा कहता है एबीसी प्राइवेट लिमिटेड कंपनी स्वयं को सार्वजनिक कंपनी में परिवर्तित करना चाहती है, ऐसा संयम ज्ञापन और संस्था के अंतर्नियम परिवर्तन करके पारित करके किया जा सकता है। तो देखिए इसके लिए क्या होगा, विशेष प्रस्ताव पारित करना होगा। नैगमिक आवरण के अनावरण, नैगमिक आवरण के अनावरण जो है और भेदन का सिद्धांत जो है वो किससे संबंधित है? तो देखो यहाँ पर लिखा हुआ है अलग अलग श्रम विधि, कंपनी विधि, बैंकिंग विधि और यहाँ पर अपना आंसर हो जाएगा सेवा विधि। 83 कहता है पर्यावरण संरक्षण अधिनियम। देखिए पर्यावरण संरक्षण अधिनियम का भी एक प्रश्न जो है पूछा गया है 1986 का, किस धारा के अंतर्गत जो है वो राष्ट्रीय हरित प्राधिकरण जो है, तो इसमें देखो सही आंसर है फाइव ए 84 कहता है निम्नलिखित में से कौन सा मौलिक कर्तव्य पर्यावरण संरक्षण से संबंधित है? तो मौलिक कर्तव्य कौन सा संबंधित है? 51 ए जी जो है वो इससे संबंधित है, बिल्कुल ठीक आंसर है ये। अब देखिए क्वेश्चन नंबर 85 कहता है कि श्री ए जो नियंत्रक या निर्णय ऑफिसर के आदेश से पीड़ित था, ठीक है, उसने साइबर अपील एंड ट्रिब्यूनल न्यायाधिकरण को एक अपील की, बाद में साइबर अपील एंड ट्रिब्यूनल के आदेश से पीड़ित श्री ए में अपील कर सकते हैं। तो कहाँ पे अपील कर सकते हैं? तो देखो वो जो है हाई कोर्ट में अपील कर सकते हैं या सुप्रीम कोर्ट में अपील कर सकते हैं या किसी भी डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या उच्च प्राधिकरण में कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ट्रिब्यूनल के मामले जो होते हैं वो ट्रिब्यूनल के मामले जो है तो कोई भी ऑफिसर के आदेश से परिचित है और यहाँ पर जो है एक अपील करी तो यहाँ पर देखो उच्च प्राधिकरण के अंदर क्या कर सकता है, वो अपील कर सकता है। श्री एक्स जो वाई एक प्रवर्तक द्वारा इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड को प्राप्त करने के लिए आश्रित है, आईटी अधिनियम के अंतर्गत जाना जाएगा। देखो आईटी एक्ट जो है उसमें से प्रश्न पूछा गया है, आईटी एक्ट 2004 जो अपन पढ़ते हैं, इंडियन पीनल कोड 1860 के अंदर सेक्शन नंबर 4 के अंतर्गत हम आईटी एक्ट को पढ़ते हैं कि यदि जो है भारतीय दंड संहिता में कोई भी परिवर्तन, कोई भी अमेंडमेंट करना होगा तो वो अमेंडमेंट जो है वो हम करेंगे आईटी एक्ट 2004 के अकॉर्डिंग जो है वो प्रोविजन बने हुए उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं। तो यहाँ पर जो है के लिए आश्रित है तो वो क्या माना जाएगा कि एक्स जो वाई एक प्रवर्तक द्वारा, एक्स जो कि श्री वाई, वाई कौन है, एक प्रवर्तक है, उसके द्वारा जो है वो क्या है, वो एक आश्रित है तो वो माना जाएगा प्रायकर्ता माना जाएगा। ट्रेड यूनिकरण के लिए, पंजीकरण के लिए देखो संख्या कितनी बताई गई है, इसके अंतर्गत न्यूनतम सदस्य संख्या है तीन, तीन सदस्य संख्या होनी चाहिए। उसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर 88 कहता है हमारा कि नियोक्ता द्वारा प्रमुख मुख्यतः पोस्ट किए गए प्रमाणित स्थायी आदेश का टेक्स्ट और उसके अधिकतर कामगार समझा जाए किस भाषा में होनी चाहिए। देवनागरी लिपि जो है उसके अंतर्गत होना जरूरी है, देवनागरी लिपि हमारी लिपि उसमें। अब देखिए क्वेश्चन कहता है एक अधिवक्ता प्रैक्टिस के दौरान विश्वविद्यालय के द्वारा निम्नलिखित द्वारा प्रमाणित किसी शैक्षणिक संस्थान में विधि का शिक्षण दे सकता है जब तक कि घंटे जिसके दौरान वह विधि के शिक्षण में नियोजित हो एक दिन में कितने से ज्यादा नहीं होना चाहिए, तो एक दिन में दो घंटों से ज्यादा जो है वो नहीं होना चाहिए। क्वेश्चन नंबर कहता है निम्नलिखित में से कौन से ऐतिहासिक मामले में एडवोकेट को व्यवसायिक कदाचार के लिए दोषी ठहराया गया क्योंकि उसने जाली कोर्ट जो है वो आदेश दिया था। जाली कोर्ट का जो आदेश दिया था श्रीमती पंकजम बनाम बी एच चंद्रशेखर का मामला बहुत ही प्रसिद्ध केस था, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका डी ऑप्शन। क्वेश्चन 91 कहता है यदि कोई भी एडवोकेट एडवोकेट अधिनियम धारा 35 के अंतर्गत, देखो एडवोकेट एक्ट के अंदर से क्वेश्चन पूछा गया है के अंतर्गत बनाए गए राज्य बार काउंसिल के अनुशासनात्मक समिति या राज्य के एडवोकेट जनरल के आदेश से, ठीक है, व्यथित हो तो आदेश संप्रेषित करने के तिथि के 60 दिन के अंदर अंदर, ठीक है, कर सकता है। उबी जस उबी अडम रेमिनस, यहाँ क्षति वहाँ उपचार है, ये जो मामला हुआ था रायलेट्स वर्सेस फ्लेचर का मामला था, बहुत ही प्रसिद्ध केस था, उसके अंतर्गत इस बात को बताया गया था।
93 कहता है ग्लूसेट ग्रामर स्कूल निम्नलिखित में से किस धारा पर, किस सूत्र पर आधारित एक प्रसिद्ध केस है? तो ये देखिए डेमनम साइन इंजुरिया के ऊपर है। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के अंतर्गत राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निवारण के पास में माल क्षेत्र या सेवाओं के प्रतिफल के रूप में चुकाई गई राशि जो है वो जो है वो कितनी होनी चाहिए? तो देखो यहाँ पर जो इसका प्रावधान है कि वो राशि जो है वो 10 करोड़ होनी चाहिए। उपभोक्ता राज्य संरक्षण के अंतर्गत जिला आयोग के आदेश से अपील किसको होगी? तो जिला आयोग के आदेश से जो अपील जो होगी वो होगी आपके उपभोक्ता प्राधिकरण को जो है वो होती है। अब देखिए 96 में बोला जा रहा है एक व्यक्ति के लिए पिछले, एक व्यक्ति जो है उसके लिए पिछले किसी भी वर्ष में भारत का निवासी माने जाने की शर्त यहाँ पर यह है कि वो भारत के अंतर्गत जो है पिछले एक दौरान एक सौ बयासी दिनों या उससे अधिक अवधि से रहा हो। श्री कपूर ने जनवरी 2021 में 80 लाख में से एक आवासीय मकान विक्रय किया, क्रय किया। उन्होंने मकान अप्रैल 2022 में लगभग चौरानवे लाख में बेच दिया। इस मामले में आवासीय मकान के विक्रय से प्राप्त लाभ जो है लगभग 14 लाख रुपए प्राप्त कर किस शीर्षक के अंतर्गत वसूल किया जाएगा? तो यहाँ पर देखिए हो जाएगा व्यवसाय या पेशे से लाभ से प्राप्त आय जो है उससे होगा। इसके बाद हम समझते हैं इसमें अगला क्वेश्चन है 98, एक व्यक्ति जिसे फैक्ट्री अधिनियम, एक व्यक्ति जिसे फैक्ट्री अधिनियम 1948 के अंतर्गत फैक्ट्री प्रबंधन, फैक्ट्री के सभी मामलों में सर्वोच्च न्यायालय नियंत्रण प्राप्त है कहलाता है। तो ये देखो क्या कहलाएगा, यहाँ पर वो कहलाएगा आ, जिसे सभी अधिकार सर्वोच्च नियंत्रण प्राप्त है। तो जिस व्यक्ति को सर्वोच्च नियंत्रण प्राप्त होगा वो प्रबंध प्रबंधक होगा। यदि फैक्ट्री 1000 से ज्यादा कामगारों को नियोजित करती है तो उन्हें निर्धारित कर्तव्यों को क्रियान्वित करने के लिए अर्हता प्राप्त को नियुक्त करना होगा, विकास अधिकारी को नियुक्त करना होगा। और सड़क दुर्घटना होती है तो एक एडवोकेट होने के नाते आप क्या करेंगे, सबसे पहले एक एफआईआर दर्ज करेंगे, फिर आप बीमा कंपनी को संबंध भेजेंगे, फिर अपन क्या करेंगे, याचिका। तो यहाँ पर देखो इस तरीके से इसका प्रोविजन होगा। तो ये था AIBE का जो पेपर एग्जाम हुआ था उसका हमने सॉल्यूशन जो है वो आपको कराया है। आ, उसके अलावा जो है इसकी वेबसाइट पर इसकी आंसर की जो है वो भी अभी शीघ्र अभी आ जाएगी, तो उसमें से भी हम देखेंगे। अगर आपको कुछ ऑब्जेक्शन होता है तो ऑब्जेक्शन भी आप इसे भेज सकते हैं। रिजल्ट लगभग 20 फरवरी से लेके 30 फरवरी के बीच में आने का संभावित घोषणा की जा रही है कि 20 फरवरी से लेके लगभग 30 फरवरी तक इसका रिजल्ट जो है वो घोषित कर दिया जाएगा। तो मैं समझता हूँ कि जो है आप लोगों का ये पेपर बहुत अच्छा हुआ होगा और मेरी शुभकामनाएं आप सभी को हैं और आप अपनी इस तरीके से प्रिपरेशन को जारी रखें। हमारी ओर से जो है आरजीएस की ऑनलाइन offline classes जो है वो रेगुलर स्टार्ट हो चुकी है। नया बैच हमारा जो है वो स्टार्ट होने वाला है, तो ये आप चाहें तो उसमें एनरोल कर सकते हैं। ऑनलाइन offline classes हमारी रेगुलर रहती है, रेगुलर notes रहते हैं, एक्सपर्ट्स आते हैं वो समझाते हैं। उसके अलावा जुडिशियल एडवोकेट्स हैं, मजिस्ट्रेट हैं, एक्सपीरियंस पीपल हैं जो कि हमसे जुड़े हुए हैं, वो भी गाइडेंस देते रहते हैं। उसके अलावा लैंडमार्क जजमेंट वगैरह उसकी भी क्लासेस होती है। तो आप जो है जुड़ें और अपनी जो है सक्सेसफुल यात्रा को शुरू करें। Thank you.